नमस्कार दोस्तों, हिन्दू धर्म में कई वस्तुएं ऐसी बताई गई हैं जिन्हें घर में रखने से धन, सुख, समृद्धि और शांति की प्राप्ति होती है। इसीलिए ऐसी वस्तुओं को अपने घर में अवश्य रखना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ऐसी मान्यता है कि जिस भी घर में ये पांच मंगल की प्रतीक वस्तुएं रखी जाती हैं, उस घर में हमेशा बरकत बनी रहती है और माता लक्ष्मी की कृपा बरसती है। साथ ही धन, समृद्धि और सुख की अगाध गंगा बहती रहती है। यही कारण है कि इन चीज़ों को घर के पूजा स्थल में रखने का अधिक महत्व है। आइए जानते हैं कौन सी हैं वो पांच चीज़ें जिन्हें घर में रखने से धन, सुख, समृद्धि और शांति की प्राप्ति होती है। पहली है शंख। शंख समुद्र मंथन के दौरान प्राप्त हुए चौदह रत्नों में से एक रत्न है। माता लक्ष्मी सात समुद्र से उत्पन्न होने के कारण शंख माता लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय है और माता लक्ष्मी का भाई माना जाता है। इसीलिए घर के पूजन स्थल पर आपको शंख अवश्य ही रखना चाहिए और प्रतिदिन अपने घर में शंखनाद करना चाहिए। इससे नकारात्मक एनर्जी का ह्रास होता है और सकारात्मक एनर्जी का वास आपके घर में हो जाता है। दूसरी चीज है कलश। कलश मानव जीवन में सुख और समृद्धि का प्रतीक होता है। पूजन स्थल पर रोली कुमकुम से अष्टदल कमल की आकृति बनाकर उस पर मंगल कलश रखने की परंपरा हिंदू परिवारों में प्राचीन काल से चली आ रही है। कलश से घर में समृद्धि बनी रहती है। तीसरा है स्वास्तिक। हिंदू धर्म में स्वास्तिक को सौभाग्य, शक्ति, समृद्धि और मंगल का प्रतीक माना जाता है। प्रत्येक पर्व और अनुष्ठान के दौरान स्वास्तिक बनाया जाता है, इसीलिए घर के पूजन स्थल पर धातु का बना स्वास्तिक जरूर रखना चाहिए। इसी क्रम में चौथी चीज आती है दीपक और धूपदान। प्राचीन काल से ही पारंपरिक दीपक मिट्टी का ही बनाया जाता है। दीपावली जैसे बड़े पर्व पर भी मिट्टी के ही दिए प्रयोग में लाए जाते हैं। वहीं धूप देने का पात्र भी मिट्टी का बना होता है। इस पात्र में उपले को जलाकर गुड़ और घी की धूप देने से घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और ऐसा करने से घर में हमेशा ही समृद्धि रहती है। और अंत में आती है पांचवी घंटी। जिन घरों से प्रतिदिन घंटी बजने की आवाज़ें नियमित आती हैं, उस घर का वातावरण हमेशा शुद्ध और पवित्र बना रहता है। इससे नकारात्मक शक्ति हटती है और समृद्धि के दरवाजे खुलते हैं। मित्रों, वीडियो कैसी लगी हमें अवश्य बताएं और कमेंट में अपना सुझाव देकर हमें एक लाइक अवश्य दें। संपूर्ण वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सबका दिन मंगलमय हो।